हैंड मैन जिसका नाम विक्टर है, उसे बताता है कि वो अगला प्लेनेट कौन सा डिस्ट्रॉय करने वाले हैं। साथ ही ड्रैक एक प्लान बताता है जिससे वो गैलेक्टिक हीरोज को खत्म कर सकते थे। पर विक्टर ड्रेक से कहता है कि उनके पास कोई आर्मी नहीं है जिससे वो हीरोज से फाइट करे, और अगर वो ऐसे ही फाइट करने जाते हैं तो ज़रूर हार कर ही वापस आएँगे। पर ड्रैक विक्टर को किसी बात की चिंता ना करने की कहता है, जिसके बाद हम देखते हैं अपनी शॉप के ऑनर से परमिशन लेकर रैचेट वहाँ पर आ जाता है, जहाँ से पांचवें हीरो को चुना जाने वाला था। बाकी चारों हीरो सामने स्टेज पर आते हैं और रैचेट उन्हें देखते हुए सोच रहा था कि काश उसे ही पांचवा हीरो के रूप में चुना जाए, लेकिन काफ़ी जल्दी रैचेट के सारे ड्रीम टूट जाते हैं, क्योंकि कैप्टन कॉर्क रैचेट को उसकी छोटी बॉडी की वजह से रिजेक्ट कर देता है और साथ ही रैचेट ने अपने पास्ट में भी सिर्फ़ प्रॉब्लम के अलावा कुछ भी नहीं किया था। वहीं ड्रैक का डॉक्टर नेफेरियस ड्रैक को एक इविल रोबोट बनाने वाली फैक्ट्री दिखाता है, जिसकी मदद से अब ड्रैक भी अपनी खुद की आर्मी बना सकता था, लेकिन तभी उनकी फैक्ट्री पर लाइटनिंग आकर गिरती।